नमस्कार दोस्तों, मैं एम एस नेगी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके ही यूट्यूब चैनल Rang Gyan कला प्रश्नावली भाग 29 में। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। राम गोपाल विजयवर्गीय ने मेघदूत का चित्रण किस पद्धति में किया था? ऑप्शन ए वास पद्धति, बी पेस्टल पद्धति, सी टेम्परा पद्धति या ऑप्शन डी तेल रंग पद्धति। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए वास पद्धति। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कार्टूनिस्ट को मरणोपरांत भारत सरकार द्वारा 2021 में पद्मश्री सम्मान दिया गया? Option A K C Shivshankar, B R K Laxman, C Kutty Menon या ऑप्शन डी मारियो मिरांडा। इसका सही आंसर हो जाएगा option A K C Shivshankar. Next question, Sanchi की स्तूप की खोज किसने की थी? Option A Cunningham, B Taylor, C Neil Mackenzie या ऑप्शन डी ग्रिफिथ। दोस्तों, उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जनरल टेलर, जिन्होंने 1818 में इसकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमृता शेरगिल द्वारा चित्रित विक्टर एगन का पोर्ट्रेट की नीलामी कब हुई थी? ऑप्शन ए 16 दिसंबर 2020 को, बी 19 दिसंबर 2020 को, सी 18 दिसंबर 2020 को या ऑप्शन डी 15 दिसंबर 2020 को। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 19 दिसंबर 2020 को। इस पेंटिंग की नीलामी ten point एक एट सिक्स करोड़ में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुल जंपट नामक भित्ति चित्र प्राप्त है। ऑप्शन ए गीजा में, बी नाशोम में, सी असरिया में या ऑप्शन डी मिस्र में। इसका सही आंसर हो जाएगा option B Nashom. Next question, Bihar की मिथिला पेंटिंग कलाकार को 2021 पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन ए दुलारी देवी को, बी सुमित्रा देवी को, सी मंजूषा देवी को या ऑप्शन डी कमला रानी को। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दुलारी देवी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय कलाकार ने प्रतिष्ठित जॉन मीरो पुरस्कार जीता? Option A Mrinalini Mukherjee, B Meera Mukherjee, C Nilini Malani या ऑप्शन डी अर्पिता सिंह। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नीलिनी मलानी, जिन्होंने 2019 में यह पदक, यह पुरस्कार जीता था। यह पहली भारतीय महिला भी हैं जिन्हें जॉन मीरो पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चित्रकला में पुनर्जीवनवादी विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? Option A Yamini Rai, B Raja Ravi Varma, C Chandrasen या ऑप्शन डी नंदलाल बोस। इसका सही आंसर हो जाएगा option A Yamini Rai. Next question, Ellora में बनी त्रिमूर्ति की ऊंचाई कितने फीट है? ऑप्शन ए पंद्रह फीट, बी चौदह फीट, सी बीस फीट या ऑप्शन डी उन्नीस फीट। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बीस फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन, समकालीन कलाकार लक्ष्मण पे का निधन कब हुआ था? ऑप्शन ए बारह मार्च 2021 को, बी पंद्रह मार्च 2021 को, सी चौदह मार्च 2021 को या ऑप्शन डी तेरह मार्च 2021 को। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चौदह मार्च 2021 को समकालीन कलाकार लक्ष्मण पे का निधन हुआ था। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।